नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Massachusetts Institute of Technology के साइंटिस्ट आउटर Space में से HEARTBEAT का साउंड कैप्चर किया है। वैसे इस साउंड का एक्चुअल ओरिजिन Scientist ट्रेस नहीं कर पाया है, पर इसे बोलते दोस्तों फास्ट रेडियो बर्स्ट या फिर एफआरबी। आज इस वीडियो में एफआरबी के बारे में हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों। Scientist ने ये डिस्कवर किया है, ये जो strange and persistent radio signal है एक दूर गैलेक्सी से रिसीव हुआ है और इस रेडियो सिग्नल को आज से फास्ट रेडियो बर्स्ट या फिर एफआरबी करके क्लासिफाई किया हुआ है। नॉर्मली एफआरबी जो है ज्यादा टाइम का नहीं रहता, मिली सेकंड्स का रहता है, पर इस बार जो सिग्नल रिसीव हुआ है वो कम से कम तीन सेकंड्स का था, इसलिए Scientist ज्यादा ही कंफ्यूज। इनका कहना यह है ये जो रेडियो सिग्नल है ये एक डिस्टेंट गैलेक्सी से रिसीव हुआ है जो बिलियन लाइट ईयर्स दूर है अर्थ में से। वैसे researchers from MIT and McGill University in Canada इस सिग्नल के बारे में एक स्टडी रिपोर्ट पब्लिश किया है और इस सिग्नल का नाम भी दिया है F R B two zero one nine one two two one A. अभी तक जितने एफ आर बीज को कैप्चर किया है उसमें से सबसे लॉन्गेस्ट लास्टिंग एफ आर बी है ये जो F R B two zero one nine one two two one A. तो ये एफ आर बी को कैप्चर करने के लिए Scientist ने एक एक्सपेरिमेंट यूज किया था जिसका नाम है C H I M E, CHIME, Canadian hydrogen intensity mapping experiment. ये बेसिकली एक इंटरफेरोमेट्रिक रेडियो टेलीस्कोप है जो स्काई को हमेशा ऑब्जर्व करता है और फास्ट रेडियो बर्स्ट को पर्टिकुलरली ये कैप्चर करता है। वैसे ये काइम से रिगार्डिंग आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा, Canadian hydrogen intensity mapping experiment. वैसे ये काइम रेडियो टेलीस्कोप की एक स्पेशल एबिलिटी है दोस्तों, ये टेलीस्कोप को स्टेशनरी फिट किया हुआ है, मतलब ये मूव नहीं कर रहा है, फिर भी आसमान का एक बहुत बड़ा एरिया को ये ऑब्जर्व कर सकता है। अब दोस्तों एफ आर बीज के बारे में, F R B are intense but brief flashes of radio frequency emissions and these typically last milliseconds. तो इतना ही समझ लीजिए दोस्तों, ये जो एफ आर बी से बेसिकली रेडियो फ्रीक्वेंसी एमिशन है और ये कुछ मिली सेकेंड्स के लिए लास्ट करते हैं। पर इस फिनोमिनन के पीछे का प्रिंसिपल क्या है अभी तक Scientist पूरी तरह समझ नहीं पाया है। पहली बार एक एफ आर बी डिस्कवर हुआ था 2007 में। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, एफ आर बीज नॉर्मली कुछ मिली सेकंड्स के लिए लास्ट करते हैं, पर अभी जो सिग्नल कैप्चर हुआ है ये कम से कम तीन सेकंड्स के लिए। और इस बार जो एफ आर बी रिसीव हुआ है उसका साउंड से ऐसा लग रहा था Scientist को कि HEARTBEAT जैसा। और खास बात यह है दोस्तों, एफ आर बीज जितना एनर्जी रिलीज करता है ना कुछ मिली सेकंड्स में, वो एक साल में सन जितना एनर्जी डिस्चार्ज करता है ना उससे ज्यादा है। नाउ 2020 में हमारा मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर से ही एक एफ आर बी का डिटेक्शन हुआ था। वैसे मैंने आपको बोला था पहली बार एफ आर बी का डिटेक्शन 2007 में हुआ था, वो तो कई दूर एक गैलेक्सी में से था, ठीक है, उसका ओरिजिन तो Scientist ट्रेस भी नहीं कर पाया। पर 2020 में Scientist ये एफ आर बी का ओरिजिन ट्रेस कर पाया और उन्हें पता चला ये रेडियो वेव एमिशन एक मैग्नेटार से हुआ है। अब ये मैग्नेटार मतलब क्या होता है? Magnetar is a type of neutron star believed to have an extremely powerful magnetic field. अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको समझना होगा ये न्यूट्रॉन स्टार मतलब क्या होता है। न्यूट्रॉन स्टार मतलब एक सुपर जायंट स्टार का इनर कोर। जब मैं सुपर जायंट स्टार बोल रहा हूं उसका मतलब यह है हमारा सन एक स्टार है, सन का जो मास है उससे कम से कम 20 से 25 गुना ज्यादा मास वाला जो स्टार्स है उसका इनर कोर है न्यूट्रॉन स्टार। देखिए कोई भी स्टार का एक लाइफ होता है, वो लाइफ खत्म होने पर वो कोलैप्स हो जाता है, अलग-अलग पीसेस में हो जाता है। तो ये जो सबसे inner core of that super giant star is called a neutron star. Now ये जो मैग्नेटार्स है और पल्सार्स है, ये सब special types of neutron stars है। अब इनकी स्पेशलिटी ये है दोस्तों, ये हाईली मैग्नेटाइज्ड है। वैसे पल्सार से ज्यादा मैग्नेटाइज्ड है मैग्नेटार्स। इनके मैग्नेटिक फील्ड्स इतने स्ट्रॉन्ग है दोस्तों, अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है ना उससे मिलियंस और trillions of times more powerful होगा। और ये स्टार्स जो है स्पेस में रैपिडली रोटेट करते हैं, उस वजह से इंटेंस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन उनके पोल्स में से रिलीज होते हैं। पर देखिए दोस्तों, ये साइंटिस्ट का एक असम्पशन है, वो 100% श्योर नहीं है कि ये जो एफ आर बी से ये मैग्नेटार्स में से ही आया है करके। तो I hope आपको समझ में आ गया। Now most F R Bs जो है दोस्तों वन टाइम इवेंट से एक ही बार होगा, कुछ रिपीट करते हैं, कुछ मल्टीपल पीरियड्स में आते हैं, तो इस तरह ये वेरी करते हैं। तो एस्ट्रोनॉमर्स यही उम्मीद कर रहा है ज्यादा रेडियो टेलीस्कोप्स इंस्टॉल करने से ज्यादा एफ आर बीज को डिटेक्ट एंड रिसीव कर पाएंगे। तो इससे क्या होगा, एक महीने में कम से कम थाउजेंड्स ऑफ एफ आर बीज रिसीव कर पाएंगे, मतलब ज्यादा रेडियो टेलीस्कोप्स इंस्टॉल करने से। और ये जो एफ आर बीज का ओरिजिन ट्रेस करने से हमारा यूनिवर्स का पूरा स्ट्रक्चर के बारे में अवेयरनेस मिल सकता है। तो दोस्तों that's it. तो ये स्पेस से रिलेटेड टॉपिक था। I hope आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। वैसे स्पेस रिलेटेड टॉपिक्स या फिर science and technology related topics में केवल बेसिक्स जानना जरूरी है, ज्यादा डीप जाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मैंने आज दो क्वेश्चंस इंक्लूड किया है, expected questions from this topic. वैसे आपके लिए जो ये क्लास ध्यान से सुना होगा उनके लिए ये क्वेश्चंस इजी रहेगा, क्योंकि अभी भी हमने डिस्कस किया है। फिर भी आप सोचिए दोस्तों, अगर आपने फास्ट रेडियो बर्स्ट के बारे में डिटेल में नहीं पढ़ा है तो शायद आप इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाओगे। तो मेरा मतलब बस यही है, किस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है ये आपको बताना, ठीक है। सो स्टेटमेंट्स एक बार चेक कर लेते हैं। Statement number 1, they are intense but brief flashes of radio frequency emissions and these typically last milliseconds. देखिए लिखा है टिपिकली लास्ट मिलीसेकंड्स, ये तो सही है दोस्तों। वैसे अभी जो एफ आर बी डिटेक्ट हुआ है ये 3 सेकंड्स तक लास्ट किया था, फिर भी टिपिकली ये मिली सेकंड्स का ही होता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। Second, they discharge more energy in a few milliseconds than the sun does in a year. बिल्कुल सही है, ये हमने डिस्कस किया ही था। सन जो एक साल में जितना एनर्जी रिलीज करता है उससे ज्यादा ये मिली सेकेंड्स में रिलीज कर देते हैं, ठीक है। नाउ तीसरा statement, no F R Bs has been detected within the Milky Way galaxy so far. देखिए मैंने आपको बोला था वैसे पहला एफ आर बी का डिटेक्शन 2007 में हुआ था, फिर 2020 में मिल्की वे गैलेक्सी से भी एक एफ आर बी का डिटेक्शन हुआ था और Scientists ने उसका ओरिजिन ट्रेस करने की कोशिश किया। एक असम्पशन है ये मैग्नेटार एक न्यूट्रॉन स्टार से हुआ होगा करके। So the answer will be option A, 1 and 2 only. Now question number 2, what is F R B 20191221A recently seen in news? आपके लिए तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी है क्योंकि अभी भी हमने F R B 20191221A के बारे में डिस्कस किया। पर देखिए अगर आपने ये न्यूज़ पढ़ा नहीं है तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि ऑप्शंस देखिए, ऑप्शन बी है central banking system of United States of America. हो सकता है दोस्तों क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का जो फेडरल बैंक है या फिर फेडरल रिजर्व्स है उधर काफी सारे पेमेंट मैकेनिज्म्स वगैरह यूज करते हैं, सिस्टम्स यूज करते हैं, तो उसमें से एक हो सकता है जो रिसेंटली न्यूज में आया हो, है कि नहीं। ऑप्शन सी देखिए दोस्तों, ऑप्शन आपको मैं एक सवाल पूछूंगा, लिखा है ये group of older people who are at highest risk of adverse outcomes such as falls, disability, admission to hospital. मतलब ऐसा एक ग्रुप ऑफ ओल्डर पीपल जिनके ऊपर highest risk of adverse outcomes है, मतलब वो कभी भी गिर सकते हैं, डिसेबिलिटी हो सकता है, हॉस्पिटल में एडमिट हो सकते हैं, इस तरह के ग्रुप ऑफ ओल्डर पीपल को एक टर्म से बुलाते हैं, वो क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, आप गूगल में सर्च कर सकते हो, ठीक है। एंड ऑप्शन डी देखिए, fibre glass reinforced panels made of strong polyester resin reinforced with fibre glass. तो ये भी थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर सकता है, पर देखिए आप सबको पता है answer is option A, brief flashes of radio frequency emissions from space. तो मेरा कहने का मतलब बस यही है दोस्तों, जब भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, मेडिकल साइंस से रिलेटेड या फिर स्पेस से रिलेटेड इस तरह के जो टॉपिक्स आते हैं उसके बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट्स जान के रखिएगा, ज्यादा डीप में जाने की कोई जरूरत नहीं है, आपसे ऐसा ही सवाल पूछा जाएगा। तो दोस्तों दैट्स इट, आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.